असलाव अलेकुम डिया स्टुडेंट्स वेलकम एक्सपी अकेटमी डाट कॉम जहां पर आप स्टेप फाइस्टेप्स कम्प्लीट तुमाम कम्प्रिटर कॉर्सेज की ट्रेनिक उर्थु जबान में सीख रहे हैं डिया स्टुडेंट्स आज की वीडियो हमारी एक क्वेस्टन के पर है क्योंकि हमारा एक्सपी केटमी का क्वेस्टन और अंसर का सेशन एक्टिव हो चुका है जिसमें आपके सवालात और उनके जवाबाद आपको मिलते हैं सबसे पहले मैं यह आपको बता दूँ कि यह आपको कहा से मिलेंगे आपके सवालात और जवाबाद उनके डियस्टुडेंट्स जब आप एक्सपीकेटमी.com को उपन कर देते हैं तो आपके पास बिलकल यहां पे आपके सवालात और उनके जवाबाद का आपके पास यहां पर कुछ वीडियो आपको दिखाई देंगी जिसमें आपके सवालात और उनके जवाबाद का सेशन मुझूद है. आपका क्वेश्टिन उपर टाइप क्या क्या होगा? एक नॉर्मल यह निके क्वेश्टिन के तर जो में आपका टॉपिक होगा जस्ट उसको यहां पर जाल देते हैं और उसके बाद उसका आंसर वीडियो के थुरू आपको मिल जाता है. इस तरह से आप और हसानी के साथ अपना जो भी आपका सॉट्वेर है प्रोग्राम में उसको आप हसानी के साथ आप सीख सकते हैं. तो क्वेश्टिन आप कैसे डालते हैं अपना नेम, अ आपको यहां पर नबरिंग देखनी पड़ेगी. जैसे के लिखा हुए 0 प्लस 7 जो अंसर बनता है वो आप अधर दे रहेंगे. और अपना जो आपका साथ क्वेश्चन होगा वो हमें सब्मिट कर देंगे. जैसे हमें यह क्वेश्चन मिले का हम कुशिश करेंगे. इंशा के तोर पे अगर आपके पास AutoCat 2017 है वहां पे आपने एक फाइल को सेव किया है और आप दूसरे सिस्टम पे जहां पे AutoCat 2006 पड़ा हुए है वहां पर आप उसको कैसे उपन कर सकते हैं. बिल्कल आपके पास यह question है. सबसे पहले example मैं आपको दे देता हूँ. मेरे पास यह Auto अब जब मैं अपने पास कोई भी प्राना वर्जन ओपन कर देता हूँ. अब मैं इसके लिए न्यू पे ओपन पे चला जाता हूँ. ओपन पे जाने की बाद मेरे पास यह डिस्टॉप पर यह मेरी फाइल मुझूद है. तो डिस्टॉप यह मेरे पास फाइल है. यह मैं इ तो इसको यह कर देता हूँ. लेकिन जैसी आगे जाते हैं तो आपको कहता है आपकी ड्राइंड फाइल जो आपकी है इस नाट वैरेट. अब यह मैसिज क्यों देता है? यह उस वाद देगा जब आपकी फाइल किसी अपर यह निके जिस वर्जन में आप है इससे किसी अप हो सकता. तो इसलिए आपको करना क्या होता है? जब आप आपके पास आटोकेट के इंदर काम कर रहे हो, आपने इसको दुसे सॉट्फवेर के इंदर इसको उपन करना है, तो आप क्या करेंगे? इस फाइल को अगेन सेव एस कर देए. मैं सेव एस की पर क्लिक कर देता और यहां पर आपके पास options होती है, मुफ्तलिफ ठीक है जी? आपके पास जो lost option आ रही है, वो आ रही है 2013 टोकेट, आप 2010 के लिए सेफ कर सकते हैं, 2007 के लिए सेफ कर सकते हैं, तो मैं आपको यह recommend करूँगा, आप इसको कुशिश करा करें, 2004 के लिए सेफ कर दिया करें. इसम जो मैंने यहां पर देखिए, उस file पी आप रहे हैं, मैं इसको बेशा के दियसे बंद कर देता हूँ, और मैं अब चला जाता हूँ, AutoCAD के पुराने version के पर open पे चला जाओंगा, और पहले जो file open नहीं हो रही थी, देखते हैं, तो देखें, हमारे पास वो file open हो चुकी है, तो इसना से डिस्टेंट्स, जब आप पास कोई बड़े version वाली file, latest version वाली file, पुराने version में ना open हो रही हो, तो जब आप उसको save as करते हो, वहां से आप इसकी file की type को आप change करते हैं, तुस्तरा से वाली file को किसी भी version के पर open कर सकते हैं, तो यह आज का हमारा question था, जिसका answer question यह था, कि हम अगर अक्सर वकात ऐसा होता है, हम जो file save करते हैं, वह नीचे वाले version के पर open नहीं हो, तो इसकी क्या वज़ा है, तो यह वज़ा मैंने आपको details बता दी है, अगर आपको हमारे video पसंद आई है, तो please request आप से, तो आप हमारे video को like कीजेगा, feedback must कीजेगा, share must क कीजेगा, और हमारा channel subscribe must कीजेगा, क्योंकि अगर आप इस video की update चाहिए, definitely यह आपने इसको question डाल दिया, आपको इसकी update भी चाहिए, तो आप अगर हमारे video के साथ subscribe होंगे, तो इन्शालला आपको इसकी update ही मिल जाएगी, इसलावडियोश्रेंस, XP Academy आपको वक्तर मवक्तर मफ्तलिफ courses की update भी provide करता रहता है, और XP Academy का जो दिके का रहा है, उसमें आप कोई भी question हमें type कर कर बेज़ें, चाहिए वो आप हमें WhatsApp की थूरू बेज़ रहे हैं, email की थूरू बेज़ रहे हैं, Facebook की थूरू बेज़ रहे हैं, या हमारे website के session पर आकर हमें type कर कर बेज़ रह करें और जो कोई course नहीं आए उसके बारे में आप डेमर स्वेरा देखें, और अगर आपको पसांद आए तो प्लीज उसके लिए हमें call करें, 0343 901 7779 पे, तो इस नेक्स लेसें तक के लिए मुझे अजाज़त दे, अपती दौा में याद रखेगा, अलाहाफेस, असलाम अलेकम.